दोस्तों, आज हम बात करेंगे पेट की सबसे बड़ी बीमारी constipation यानी कब्ज के बारे में। दोस्तों, यह छोटी सी दिखाई देने वाली बीमारी कब्ज यानी constipation सैकड़ों बीमारियों को अपने साथ लेकर आती है और कई बार तो कब्ज से हमें ऐसी ऐसी बीमारियां हो जाती हैं कि हमारा ज़्यादातर समय अस्पतालों में या फिर डॉक्टर की क्लिनिक पर गुजरता है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कब्ज के परमानेंट इलाज के बारे में। कब्ज क्या होती है, कब्ज के लक्षण क्या-क्या होते हैं, किन-किन लोगों को कब्ज ज़्यादा होती है, कब्ज को ठीक करने के लिए क्या खाएं, क्या नहीं खाएं, ऐसा क्या करें कि हमें कभी भी कब्ज ना हो, अगर हमें कब्ज हो गई है तो उसको परमानेंट ठीक करने के लिए क्या उपाय किया जाए। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं कुछ आपको कुछ ज़बरदस्त घरेलू उपाय आपको बताऊंगा कि आपको कब्ज की समस्या सदा के लिए ख़त्म हो जाएगी, चाहे फिर वह कब्ज आपको कितने ही पुराने समय से क्यों ना चली आ रही होगी। एक स्वस्थ आदमी मल त्याग करने के लिए रोज़ जाता है या फिर दिन में दो बार भी जा सकता है, लेकिन कब्ज में क्या होता है, पाचन तंत्र की गड़बड़ी हो जाती है और उस स्थिति में जब आंतों के अंदर मल कड़ा हो जाता है, सख्त हो जाता है तथा मल त्याग करने में कठिनाई होती है, जोर लगाना पड़ता है और कई बार मल की मात्रा भी कम हो जाती है और बहुत ज़्यादा कब्ज होने पर रोगी मल त्याग करने के लिए रोज़ ना जाकर या तो तीसरे दिन जाता है, चौथे दिन जाता है और कई बार पाँच-पाँच दिन, सात-सात दिन, दस-दस दिन भी रोगी को मल त्याग किए हो, हो जाते हैं। और कई बार इतनी ज़्यादा कब्ज होती है कि उसे पंद्रह-पंद्रह, बीस-बीस दिन भी वो मल त्याग करने के लिए नहीं जाता है। और फिर इसी कब्ज के चलते बहुत सी बीमारियां अपनी चपेट में ले लेती हैं, जैसे बवासीर हो गया, फिशर, भगंदर हो गया, बीपी हाई हो गया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ना हो गया, हार्ट अटैक हो गया और बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कब्ज के चलते हमें हो जाती हैं। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सतपाल सिंह, हमारे इस YouTube channel doctor health advice में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड होने वाली हर वीडियो को आपका बहुत प्यार मिल रहा है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, अब बात करते हैं कब्ज होने के मुख्य क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है वो है पानी कम पीना। जी हाँ, एक स्वस्थ मनुष्य जो होता है रोज़ उसे तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए, लेकिन इस दौड़ धूप भरी ज़िंदगी में हम इस फ्री में मिलने वाली जो चीज़ है और शरीर के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण चीज़ यानी पानी को ही भूल जाते हैं। कम पानी पीने से शरीर में डिहाइड्रेशन हो जाती है और हमारी आंतों में पड़ा मल खुश्क हो जाता है और हमें कब्ज जैसी गंभीर समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसके अलावा पानी की कमी से हमें सिर दर्द, थकान, चक्कर, बेहोशी, कमजोरी, मुंह सूखना, लो ब्लड प्रेशर, पैरों में सूजन होना, तो इस प्रकार की बहुत सी प्रॉब्लम हो सकती हैं। लेकिन बहुत से लोग पानी की कमी को गंभीरता से नहीं लेते हैं। लगातार पानी की कमी के चलते बड़ी-बड़ी बीमारियां जैसे कब्ज, बवासीर, फिशर, भगंदर, ब्लड प्रेशर लो होना, अल्सरेटिव कोलाइटिस, थायराइड होना, गुर्दे में पथरी होना और भी बड़ी बड़ी बीमारियां उनको होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो हमें तीन से चार लीटर पानी प्रतिदिन पीना चाहिए। और कब्ज के जो पेशेंट्स हैं उनको सुबह के समय बासी मुंह यानी खाली पेट सुबह सुबह उनको डेढ़ से दो गिलास गर्म पानी उकड़ू बैठकर सिप सिप करके पीना चाहिए, क्योंकि सुबह की जो लार होती है उसके अंदर बहुत सी मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती हैं जो हमारे पाचन तंत्र को ठीक रखती हैं और पाचन तंत्र के लिए बहुत ज़रूरी हैं। दूसरा है तली भुनी मसालेदार चीज़ें खाना, चाउमीन, बर्गर, फास्ट फूड या फिर चाट, टिक्की, चटनी, इस प्रकार की सभी जो फास्ट फूड हैं, स्पाइसी फूड हैं, तो इस प्रकार की जो चीज़ें खाते हैं जो लोग, उनको बहुत ज़्यादा कब्ज की चांसेस रहते हैं। या फिर वो लोग जो अपने भोजन में ज़्यादा फाइबर नहीं लेते हैं, तो जिन लोगों के खाने में ज़्यादा फाइबर नहीं होते हैं, फाइबर फूड जो लोग ज़्यादा नहीं खाते हैं, तो उनको भी कब्ज होती है। फाइबर किन चीज़ों में ज़्यादा होता है? तो फाइबर जैसे कि अलसी हो गया, बादाम हो गया, अनार हो गया, सूखा अंजीर में बहुत फाइबर होता है। मोटे अनाज के अंदर, जितने भी अनाज मोटे आते हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा फाइबर होता है। गेहूं का जो चोकर होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा फाइबर होता है। बाजरा हो गया, चना हो गया, राई का आटा हो गया, राजमा, दाल, गाजर, चुकंदर, इन सभी चीज़ों में प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने यहाँ पर नहीं गिनाई हैं आपको। पहले हमारे बुज़ुर्ग मोटा अनाज खाते थे, ज़्यादातर घरों में अनाज अपने आप पत्थर की चक्की से पीसते थे और मोटा अनाज पीसते थे, और आज हम पिसा पिसाया अनाज खा रहे हैं। बहुत से लोगों को तो ये भी नहीं पता होगा कि चोकर क्या चीज़ होती है, लेकिन जब से ये पल्वराइज़र आए हैं तो ये अनाज को बिल्कुल बारीक डस्ट की तरह पीसते हैं। पहला तो पीसते समय आटे के गर्म होने से या बारीक पीसने से उसके जो पोषक तत्व हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, उसका जो फाइबर है वो बहुत कम हमारे पास बचता है। और बचा कुचा फाइबर हम घर में अपने रसोई में छलनी से इस आटे को छान कर इसका जो चोकर है वो निकाल देते हैं। फिर हमारे पास ये बच जाता है एक तरह का मैदा, और फिर हम इस बचे हुए पिसे हुए बारीक पिसे हुए आटे की जब हम रोटी खाते हैं तो वो रोटी वो जो है हमारे आंतों में चिपक जाती है और हमें कब्ज, बवासीर, फिशर, ये इस प्रकार की बीमारियां हमें होनी शुरू हो जाती हैं। तो इसके लिए एक तो आप मोटा अनाज पिसवाएं, दूसरा जो चोकर हम निकालते हैं कोशिश करें कि आप चोकर ना निकालें, आप एज it is रोटी बनाएं आटे की। अगर आपको निकालना भी है, आपको छानना है, तो आप मोटी छलनी से उसको छानिए ताकि जो चोकर है वो ज़्यादा बाहर ना जाए। चोकर के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है जो हमें गैस, कब्ज जैसी बीमारियों से बचाता है। दूसरा, कोशिश करें कि मिक्स अनाज की रोटी खाएं।
खाली जो गेहूं का अनाज है, खाली गेहूं भी हमें नुकसान देता है, तो गेहूं के साथ आप चने का जो आटा है उसको मिक्स कीजिए, उसकी रोटी आप खाइए। या फिर और बहुत सारे अनाज आते हैं जैसे बाजरा हो गया, रागी, ज्वार, जौ, तो इस प्रकार के जितने भी अनाज हैं उनकी आप मिक्स करके आप रोटी खाइए और रोटी को चबा चबा कर आप खाइए। खाना खाने के जब आप रोटी खाएं, खाना खाएं तो उसके साथ आप पानी ना पिएं। आप खाना खाने के या तो 40 मिनट पहले या फिर 40 मिनट बाद आप पानी को पीजिए। दूसरा, जो लोग बहुत ज़्यादा उपवास करते हैं या बहुत ही अल्प मात्रा में भोजन करते हैं उनको भी कब्ज होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। वो लोग जो सही समय पर भोजन नहीं करते हैं, जो बहुत ज़्यादा जल, जल्दी में रहते हैं, हड़बड़ी में रहते हैं, उनको भी भोजन खाने का उनके पास समय नहीं होता है, उनका जो ध्यान है वो अपने काम पर या कहीं और होता है उनका ध्यान, तो उन लोगों को भी ज़्यादातर डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब रहता है और कब्ज़ की समस्या उनको बनी रहती है। दूसरा, वो लोग जो किसी भी तरह की शारीरिक जो मेहनत है उस वो नहीं करते हैं, ज़्यादातर आलसी लोगों को कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है, या फिर वो लोग जो ज़्यादातर बैठक का काम करते हैं, जो लोग शारीरिक काम कम करते हैं और दिमागी काम ज़्यादा करते हैं, उनको भी डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब रहता है और उनको भी लगातार कब्ज़ बनने की संभावना रहती है या फिर कब्ज़ उनको बनी रहती है। दूसरा, जो लोग चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीते हैं या धूम्रपान बहुत करते हैं या फिर शराब पीने वाले लोगों को भी बहुत ज़्यादा कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है, उनका भी डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब रहता है। कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनके चलते कब्ज़ हो जाती है। सबसे पहली है शुगर यानी डायबिटीज़ के रोगियों को बहुत ज़्यादा कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है। थायराइड हार्मोन जिनका कम रहता है उनको भी कब्ज़ रहती है। लीवर की जिनको बीमारियां होती हैं उनको भी कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है, उनका भी डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब रहता है। तिल्ली की बीमारियां यानी स्प्लीन जिसको बोलते हैं, उसकी अगर कोई प्रॉब्लम है तब भी हमें डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब रहेगा और हमें कब्ज़ की प्रॉब्लम रहेगी। आंतों की जिनको बीमारी है उनको भी कब्ज़ की समस्या रहती है। जो लोग प्रॉपर नींद नहीं लेते हैं तो उनको भी कब्ज़ की समस्या होती है। बहुत ज़्यादा सोने वाले लोग उनको भी कब्ज़ हो जाती है। तो एक असली सही स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए जो हमें नींद की ज़रूरत होती है वो 8 से 9 घंटे की ज़रूरत होती है। तो बहुत ज़्यादा सोते हैं जो लोग और जो बहुत ज़्यादा कम नींद लेते हैं, दोनों को ही कब्ज़ की समस्या होने की संभावना ज़्यादा रहती है। आगे ऐसे लोग जो मैदा और मैदे से बनी चीज़ें खाते हैं, जैसे चाउमीन, बर्गर, बिस्कुट, पकौड़े, समोसे, ब्रेड, ये सब की सब मैदे से बनती हैं जो चीज़ें, उनको बहुत ज़्यादा कब्ज़ होने की संभावना रहती है या फिर कब्ज़ उनको रहती ही है। क्योंकि जो लोग मैदा या मैदे से बनी चीज़ें खा रहे हैं उनको तो कब्ज़ होनी ही होनी है, चाहे आज नहीं है तो उनको कल हो जाएगी, कल नहीं है तो परसों को हो जाएगी, और फिर कब्ज़ के साथ साथ उनको बवासीर, भगंदर, फिशर जैसी बीमारियां भी होंगी। तो चलिए अब बात करते हैं उन घरेलू उपाय के बारे में जिससे कि आपकी कब्ज़ सदा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको कब्ज़ है तो सबसे पहली जो चीज़ है, आप 2 गिलास गर्म पानी सुबह खाली पेट निहार मुंह सिप सिप करके आपने पीना है।
दोस्तों, ये एक दवाई का काम करेगा क्योंकि एक तो ये गर्म पानी है, ऊपर से आप जो इसमें जो सुबह खाली पेट आप लेंगे, इसमें जो आपकी जो लार इसमें मिलेगी, लार के अंदर हमारी लार में बहुत सारे ऐसी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे पेट के लिए दवाइयों का काम करते हैं, जिससे हमें कब्ज़ हो गई, गैस हो गई, तो इस प्रकार की समस्या हमें ठीक हो जाती है। दूसरा जो घरेलू उपाय है वो है पपीता। आप पका हुआ पपीता आप रोज़ खाइए, लगातार आप पपीता खाएंगे तो आपकी कब्ज़ जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। पपीते के अंदर बहुत ज़्यादा फाइबर होता है, पोषक तत्व बहुत ज़्यादा होते हैं और इसके अंदर बहुत सारा पानी होता है, जिसके कारण ये हमें कब्ज़ और जो पेट की जितनी भी बीमारियां हैं उसके लिए ये बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद दोस्तों है गाजर। तो गाजर के अंदर भी बहुत ज़्यादा फाइबर होते हैं, पोषक तत्व होते हैं। गाजर को आप रोज़ चबा चबा कर खाइए, आपकी जो कब्ज है, आपकी जो गैस है, अफारा है, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका ठीक हो जाएगा, लीवर आपका ठीक रहेगा। तो कब्ज के लिए गाजर जो है एक रामबाण काम करेगी, रामबाण दवाई का काम करेगी। तीसरी जो चीज़ है दोस्तों, एक गिलास गर्म दूध में इसबगोल आप डाल लीजिए और इसबगोल के कितनी लेंगे आप, एक से दो चम्मच आप डाल लीजिए और रात को आप इसको पी लीजिए। ये भी आप लगातार करेंगे तो आपकी जो कब्ज है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप एक पहले ही दिन ठीक हो जाएंगे, नहीं तो आप दो तीन दिन आप इसको लगातार पिएंगे तो आपकी जो कब्ज है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। चौथा जो घरेलू उपाय है दोस्तों, त्रिफला चूर्ण। त्रिफला चूर्ण आपने लेना है, एक से दो चम्मच आपने त्रिफला चूर्ण के रात को सोते समय गर्म पानी से आप ले सकते हैं या फिर गर्म दूध के साथ आप ले लीजिए, आपकी जो कब्ज है वो ठीक हो जाएगी। त्रिफला चूर्ण को अगर आप लगातार लेंगे तब भी कोई नुकसान नहीं है। अगला जो घरेलू उपाय है दोस्तों, एक चम्मच मेथी दाना आप रात को एक गिलास पानी में भिगोकर रख दीजिए। सुबह उस मेथी दाने को निकाल कर आप गर्म पानी के साथ या तो चबा चबा कर खा लीजिए या फिर आप साबुत ही निगल जाइए, आपकी जो कब्ज है वो ठीक हो जाएगी। मेथी दाना हमारा जो होता है उसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा पोषक तत्व उसके अंदर होते हैं। ये हमारे पाचन जो तंत्र है उसको ठीक रखता है, भूख बढ़ाता है, कब्ज को ठीक करता है। पेट संबंधी जितनी भी समस्याएं हैं, पेट में गैस है, अफारा है, कब्ज है, ये सबको ठीक करने का काम करती है। उसके बाद है दोस्तों सौंफ। तो एक चम्मच सौंफ आप लीजिए, रात को पानी में भिगोकर आप रख दीजिए, सुबह खाली पेट इस सौंफ को आप निकाल लीजिए और इसको आप गर्म पानी के साथ इसको आप ले सकते हैं, तो आपकी जो कब्ज है वो ठीक हो जाएगी। दूसरा तरीका सौंफ को लेने का ये है कि सौंफ को आप तवे पर थोड़ा सा आप घी छोड़ दीजिए और सौंफ को उसमें आप भून लीजिए और जब ये हल्का थोड़ी सी लाल सी हो जाए, हल्की सी, तब आपको उसको उतार लीजिए और उसको पीस कर इसका चूरन आप बना लीजिए। इसका आप रोज़ एक चम्मच रात को सोते समय गर्म दूध के साथ या फिर गर्म पानी के साथ आप लीजिए, आपकी जो कब्ज है या फिर पेट की जितनी भी बीमारियां हैं वो आपकी ठीक हो जाएंगी। दोस्तों अगला घरेलू उपाय है कब्ज के लिए घी का इस्तेमाल। घी हमारे पाचन तंत्र को चिकनाई प्रदान करता है, जिसमें मल त्याग करने में हमें बहुत आसानी हो जाती है और आंतों में जो पुराना चिपका हुआ मल होता है वो भी ये बाहर निकाल देता है।
तो कब्ज के लिए आप देसी घी का कैसे कैसे इस्तेमाल करेंगे? तो आप गाय का घी ले तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं तो आपके पास जो भी घी है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपने एक गिलास गर्म पानी का लेना है और एक चम्मच आपने देसी घी का लेना है और इन दोनों को आपने मिलाकर रोज़ सवेरे खाली पेट आपने पीना है। आपकी जो कब्ज है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप इसको लगातार भी ले सकते हैं, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। आपकी जो कब्ज है, कितने ही पुराने समय से आपकी कब्ज बनी होगी, वो बिल्कुल इससे ठीक हो जाएगी और आपका डाइजेशन है वो बिल्कुल प्रॉपर रहेगा। दोस्तों, अगला हमारा घरेलू उपाय है कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल। अगर आप कब्ज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खा चुके हैं और आप ठीक नहीं हो रहे हैं, तब आप अरंडी के तेल यानी कैस्टर ऑयल का सेवन कीजिए, आपकी जो कब्ज है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब इसका आपने सेवन किस प्रकार से करना है, रोज़ाना रात को सोते समय एक गिलास गुनगुने गर्म दूध आप लीजिए और उसमें आपने दो चम्मच अरंडी का तेल मिलाना है और आपने पी लेना है। और अगर आपको कब्ज बहुत ज़्यादा हो रही है, आपका जो मल है वो बहुत ज़्यादा सूख चुका है, तब आप दो चम्मच बढ़ाकर चार से छः चम्मच भी आप ले सकते हैं। और अगर मल बहुत ज़्यादा सूख गया है और 10-15 दिन हो गए हैं, 20 दिन हो गए हैं, तो इतनी आपको भयंकर कब्ज हो रही है, तब आप इस अरंडी के तेल को आप 50 से 60 एम एल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसका कोई नुकसान नहीं होगा। तो ये जो कैस्टर ऑयल है ये बहुत अच्छी दवाई है। पहले ही दिन आपकी जो कब्ज है, आपका जो पेट है पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा। और अगर आपको लगता है कि कब्ज अभी भी बनी हुई है, तब आप इसे 2-3 दिन तक लगातार आप इस्तेमाल कीजिए, फिर इसकी डोज आप थोड़ा-थोड़ा कम करते चले जाइए। और जब आपको लगे कि अब आपकी कब्ज बिल्कुल ठीक हो गई है, तब आप इसको बंद कर दीजिए और महीने दो महीने बाद फिर आप इसका दोबारा से इस्तेमाल कीजिए। इसके साथ-साथ आपने और क्या ध्यान रखना है, एक आपने खाना खाने से तुरंत पहले सलाद ज़रूर खाना है। सलाद के अंदर बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में फाइबर होता है, पोषक तत्व होते हैं, खूब सारा पानी होता है, जिसके कारण हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहता है और हमें कब्ज जैसी बीमारी नहीं होती है। तो अगर आप सलाद खाना शुरू कर देंगे तो शायद आपको कब्ज के लिए कोई दवाई खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आपने क्या ध्यान रखना है, तो कम से कम आपने 30 से 40 मिनट आपने सैर करनी है, योगा आप कीजिए, प्राणायाम कीजिए, व्यायाम कीजिए, कुछ ना कुछ ऐसी बॉडी की आपकी एक्टिविटी आपकी ज़रूर होनी चाहिए, या फिर किसी गेम में आप पार्टिसिपेट करें तो जिससे कि आपकी बॉडी एक्टिव रहे। तो 30 से 40 मिनट आप सैर करें, कुछ भी आप ऐसी योगा कीजिए। एक गुदा संकुचन एक योगा होती है जिसको हम अश्विनी मुद्रा भी बोलते हैं, या फिर कीगल एक्सरसाइज की ही ये एक्सरसाइज है एक। तो गुदा संकुचन आप योगा जरूर कीजिए, उसके लिए आपको ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं होती है और ये कब्ज के लिए एकदम रामबाण काम करती है। अगर आप कोई दवाई नहीं करते हैं या फिर आप कोई इतना कुछ नहीं करना चाहते, तो खाली अगर आप ये योगा भी करते हैं तो ये योगा भी आपको कब्ज ठीक करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी।
इसके ऊपर हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से जाकर भी आप इसको देख सकते हैं। तो ये गुदा संकुचन योगा आप जरूर कीजिए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।